जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं इस वीडियो में। मैं हूं Sawan Kumar, Sawan talks YouTube channel में आपको स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे एसएससी का रजिस्ट्रेशन किया जाता है स्टेप बाय स्टेप और हिंदी में हम लोग देखने वाले हैं। चलिए दोस्तों वीडियो के स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं एक पॉइंट बता दूं कि एसएससी के जब एक बार आप रजिस्ट्रेशन करते हो तो लाइफ में एक ही बार रजिस्ट्रेशन होगा और एसएससी जितने भी फॉर्म यानी कि वैकेंसी निकालेगा टोटल उसी पे अप्लाई होता है। जैसे एज फॉर एग्जांपल के लिए अभी एमटीएस निकाला हुआ है तो उसी से रजिस्ट्रेशन करके मैं दिखाऊंगा और जो भी पहले सीजीएल आएगा, एमटीएस आएगा, आपको जीडी हो गया, दिल्ली पुलिस हो गया, हरियाणा पुलिस हो गया, मतलब जितने भी एसएससी आपको वैकेंसी निकालेगा उसी पर फिलअप होगा। तो चलिए मैं रजिस्ट्रेशन करना आज बता देता हूँ इस वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कैसे फॉर्म को फिलअप करते हैं। दोस्तों कंप्यूटर के कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना या मोबाइल में भी आप ओपन कर सकते हैं और उसको डेस्कटॉप बोर्ड डेस्कटॉप मोड पे आपको कर लेना है। डेस्कटॉप मोड पे करने के बाद या कंप्यूटर में खुलने के बाद यहाँ पे आपको सरकारी रिजल्ट सर्च कर लेना है और जैसे सर्च कीजिएगा यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह के इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा और डायरेक्ट आपको सर्च करके नीचे में लेके आना है और नीचे में यहाँ एमटीएस दिखेगा, S S C M T S, और वहाँ पे क्लिक करके और डायरेक्ट इस पर आकर और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए S S C dot N I C dot in यानी कि एस एस सी का आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे डायरेक्ट लेके आ गया है रिडायरेक्ट होके। उसके बाद आपको देखिए कैसे करना है, यहाँ से बेसिक डिटेल कुछ डालते हैं। सबसे पहले लिख रहा है do you have a Aadhaar, तो येस, आपने आपको आधार पे येस कर लेना है। यहाँ पे आधार नंबर डाल देना और फिर से नीचे वाले में यहाँ पे भी आधार नंबर और फिर यहाँ पे भी आधार नंबर, इसको छोड़ देना है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए स्टेप बाय स्टेप मैं बताता हूँ, यहाँ से अच्छा से आपको देख लेना है, ठीक। अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कुछ पॉइंट कि एनी टाइप ऑफ आईडी, तो जब आप आधार कार्ड पे येस कर लीजिएगा तो ये हाइड हो जाएगा, इसको छोड़ देना है। अपना नंबर यहाँ पे डाल, यहाँ पे नेम डाल देना है और यहाँ पे दोस्तों फिर नेम डाल देना है। कोई नाम अगर है चेंजिंग करने के लिए तो येस करना है, नहीं तो नो करना है। यहाँ पे बेसिकली आपको नो ही रहने देना है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों आपके फादर्स नेम, ये मैट्रिकुलेशन के आपको सर्टिफिकेट के अनुसार डालना है। फिर से यहाँ पे वही सेम नाम डाल देना है। उसके बाद मम्मी के नाम यहाँ पे डाल देना है और फिर से यहाँ पे मम्मी के नाम डाल देना है। इसमें दोस्तों क्या करना है, सीरी और मिस्टर मिसेज ये लेट वगैरह सब कुछ नहीं डालना है, ठीक है, विदाउट ये सब के डालना है। यहाँ पे देखिए लिख दिया गया। और फिर से यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है, फिर वहीं डेट ऑफ बर्थ, ठीक, ये सब टोटल डालना है। मैं मैट्रिक का सर्टिफिकेट होता है उसी के अकॉर्डिंग डालना है, ठीक। अब दोस्तों क्या करना है कि यहाँ पे देखिए अपना बोर्ड चूज कर देना है, फिर से यहाँ पे अपने बोर्ड को चूज कर देना है। चलिए मैं चूज कर कर दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए जैसे मैं बिहार बोर्ड से हूँ तो यहाँ से मैं बिहार बोर्ड चूज कर दूँगा, Bihar examination, Bihar school examination board, फिर से यहाँ से मैं चूज कर दूँगा। और यहाँ पे रोल नंबर डाल देना मैट्रिक है, देखिए यहाँ मैट्रिकुलेशन के अनुसार डालना है। फिर से यहाँ रोल नंबर डाल देना और यहाँ से पासिंग ईयर डाल देना है। दोस्तों पासिंग ईयर दोनों में चूज करने के बाद यहाँ मेल है तो मेल पे क्लिक कर देना है, फीमेल है तो फीमेल पे क्लिक कर देना है। अब उसके बाद दोस्तों देखिए करना क्या है, उसके बाद यहाँ पे अपने हायर एजुकेशन मतलब हायर क्वालिफिकेशन यहाँ पे चूज कर देना है, कहाँ तक आप हायर में पढ़े हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर, फिर से यहाँ पे मोबाइल नंबर और यहाँ पे मेल और यहाँ पे भी मेल डालकर, और यहाँ पे क्या करना है कि परमानेंट अगर एड्रेस होगा तो कहाँ से ये बिलोंग स्टेट चूज करते हैं, तो यहाँ पे बिहार से, और यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं सेव पे क्लिक करके दिखाता हूँ कि नेक्स्ट स्टेप क्या आता है। टोटल पहले फिल कर ले रहा हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं डेट ऑफ बर्थ को चूज करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो सबसे पहले दोस्तों क्या करना है कि आप लिख भी सकते हैं, अगर नहीं लिख पा रहे हैं तो कैसे क्या करना है कि यहाँ पे देखिए आपको डायरेक्ट लिखना है तो ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। या आप चूज भी कर सकते हैं। चूज कैसे करना है तो इस पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे सबसे यहाँ पे क्लिक करके और यहाँ पे क्लिक करके आपको सबसे पहले ईयर को चूज कर देना है। तो कैसे चूज करना है तो यहाँ पे लाकर पहले ईयर, उसके बाद मंथ आपको चूज करना है, तो मंथ अगस्त हो गया और यहाँ पे आपको 15, देखिए दोनों सेम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ले जाएगा, ठीक। अब डायरेक्ट टोटल फिल करके मैं आपको सेव करके दिखा रहा हूँ। दोस्तों टोटल फिल करने के बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है और सेव पे क्लिक करने के बाद जैसे क्लिक कीजिएगा तो मोबाइल नंबर और यहाँ पे ईमेल आईडी शो करेगा, आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। और जैसे कंफर्म पे क्लिक कीजिएगा तो वहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर एक पासवर्ड जाएगा और ये जब तक आप चौदह दिन के अंदर टोटल आप नहीं कंप्लीट कीजिएगा रजिस्ट्रेशन यहीं लिख रहा है तो उसको ऑटोमेटिक डिलीट कर दिया जाएगा। यहाँ पे क्लोज पे क्लिक कर देना है और जैसे क्लोज पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको दे देगा अब यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ओके पे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा और जैसे ही ओके पे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। और आते ही दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे यूज़र नेम जो गया है रजिस्ट्रेशन नंबर को ही यूज़र नेम बोलते हैं, यहाँ पे फिल कर देना है। और जो मोबाइल पे पासवर्ड गया है तो यहाँ पे उसको फिल कर देना है। और फिल करने के बाद दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे ये जो बगल में कैप्चा है यहाँ पे फिल कर लेना है। चलिए मैं कैप्चा पे को फिल करके और यहाँ पे लॉगिन करके और टोटल रजिस्ट्रेशन करके आपको दिखा रहा हूँ। जैसे लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा तो ये देखिए लॉगिन होके आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस आएगा। और जैसे ही लॉगिन होके आएगा तब सबसे पहले दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे ओल्ड पासवर्ड को डालना है, यानी कि जो मोबाइल पे गया है उसको आपको फिल कर लेना है। और फिल करने के बाद यहाँ पे न्यू पासवर्ड बना लेना है, जैसे आप चाहें न्यू पासवर्ड। जैसे मैं एग्जाम्पल के लिए स्क्रीन पे दे दिया हूँ वैसे भी आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आप जैसे चाहें वैसे बनाकर और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर लेना है। दोस्तों जैसे सबमिट पे क्लिक कीजिएगा और ये देखिए सक्सेसफुल आपका चेंज हो गया। और चेंज होने के बाद यहाँ पे क्लोज कर देना है। और दोस्तों जैसे ही क्लोज होगा यहाँ पे आपको क्या करना है, कैप्चा को फिल करके और फिर से लॉगिन कर लेना है। देखिए पहले एक बार वीडियो देखिए और वीडियो देखने के बाद ही आप कीजिए, तभी आप सक्सेसफुल कर पाइएगा, ठीक। और जैसे ही लॉगिन कीजिएगा तो देखिए कुछ इस तरह के इंटरफेस आपके सामने दिखेगा और ये रजिस्ट्रेशन अभी आधा अधूरा हुआ है। और टोटल कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता देता हूँ। अब देखिए आपको ड्रैग करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद टोटल अपने यहाँ पे फिल कर लेना है, मतलब पहले एक बार मैच कर लेना है। मैच करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट करने के बाद देखिए दोस्तों ऊपर क्या क्या फिल करने के लिए आ रहा है। सबसे पहले कैटेगरी, तो कैटेगरी में सबसे पहले यहाँ जो भी आप कैटेगरी हो गए तो उस फिल कर लेना है। देखिए सबसे पहले ये सेंट्रल लेवल के जॉब के लिए होता है एसएससी। तो एसएससी में सबसे पहले जनरल होता है, ईडब्ल्यूएस जो बनवाए होंगे वो, नहीं तो बी सी वन या बी सी टू होंगे, आपको ओबीसी में ही क्लिक कर लेंगे, ठीक। क्लिक करने के बाद नेशनलिटी यहाँ चूज करके और यहाँ पे सिटीजन ऑफ इंडियन कर लेंगे। यहाँ पे कोई आइडेंटिकल मार्क यहाँ डाल देंगे और यहाँ पे are you person to यहाँ पे डिसेबिलिटी मतलब कोई हैंडीकैप है तो यस करना, नहीं तो नो पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए नेक्स्ट आना है, यहाँ पे फिर से परमानेंट और यहाँ पे स्टेट को चूज कर देना है। किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, स्टेट को चूज करने के बाद आप डिस्ट्रिक्ट को चूज करना है, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट चूज करने के बाद यहाँ पे उनका पिन कोड डाल देना है।
और यहाँ पे देखिए परमानेंट अगर एड्रेस सेम है तो यहाँ यस कर देना है, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत नहीं, नहीं चूज करना है, क्योंकि ये टोटल फिल करने के बाद जैसे ही आप यस कीजिएगा टोटल ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं फिल करके ही आपको दिखा रहा हूँ, ठीक, एक एक स्टेप बाई स्टेप। सबसे पहले यहाँ पे आइडेंटिकल मार्क मतलब मोल या कट का साइन होगा, यहाँ पे आपको लिख देना है। एग्जाम्पल के लिए चलिए मैं एक लिख कर दिखा देता हूँ, ठीक। जैसे मोल होगा तो ए मोल ऑन लिखना है आपको, ए मोल ऑन, जैसे लेफ्ट आई आँख पे है तो आई लिख देना है, वैसे ही हैंड पे होगा तो हैंड लिख देना है, लेग है तो लेग पे लिखना है, ऐसे कर लेना है। और यहाँ पे परमानेंट एड्रेस आपको डाल देना है। चलिए मैं परमानेंट एड्रेस भी डाल के आपको दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों जैसे आप ये लिख लीजिएगा एड्रेस, लिखने के बाद आपको यहाँ पे बिहार चूज करना है, स्टेट मतलब यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, और यहाँ पे पिन कोड चूज करने के बाद डायरेक्ट यहाँ पे ई एस कर देना है। ई एस कीजिएगा टोटल आपका फिल हो जाएगा, देखिए ऑटोमेटिक, ठीक है। इसको छोड़ देना है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे सेव पे क्लिक कर लेना है। दोस्तों जैसे ही सेव पे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और ये देखिए additional and context detail are saved successful, दोनों सेव सक्सेसफुल हो गया। और ये देखिए सही हुआ तो I agree पे क्लिक करके और यहाँ पे क्या करना है, फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना है। और पॉइंट मैं बता दूँ, देखिए टेक ए ड्राफ्ट प्रिंट पे क्लिक कीजिएगा तो आपके पास एक प्रिंट ऐसे निकल जाएगा। अगर आप एक दुकानदार है, कैफ़े वाले हैं, तो ऐसे प्रिंट निकाल के और ये आप कस्टमर को दिखा सकते हैं, मतलब स्टूडेंट को दिखा सकते हैं क्या आपने फिल किया है या फिल किया है तो सही है या नहीं सही है, ठीक है। और ये टोटल दिखाने के बाद अगर कस्टमर बोलता है कि हाँ, यानी कि स्टूडेंट बोलता है कि सही है सर, तो आप क्या कीजिए I agree पे क्लिक करके और यहाँ फाइनल सबमिट कर दीजिए। चलिए मैं भी पहले देख लेता हूँ और उसके बाद फाइनल सबमिट पे क्लिक करके दिखा रहा हूँ। और दोस्तों जैसे ही मैच कर लेते हैं I agree पे क्लिक करके और यहाँ से फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना है। देखिए दोस्तों जैसे उस पर क्लिक कीजिएगा तो नेक्स्ट स्टेप यही आएगा कि आपके एक मोबाइल नंबर और या ईमेल आईडी पे दोनों पे ओटीपी गया होगा। किसी एक को फिल करके यहाँ पे कैप्चा को फिल कर देना है। कैप्चा को फिल करने के बाद सबमिट कर लेना है। अगर आपको देखिए यहाँ पे लिख रहा है note basic and other details can be modified, मतलब कहने का मतलब कि आप फिर से मॉडिफाई कर सकते हैं। अगर करना चाहते हैं, आपको लग रहा है कि कोई रंग डिटेल डिटेल डाल चुका हूँ मैं, तो यहाँ पे कैंसिल पे क्लिक करके और यहाँ से ड्राफ्ट पे करके देख सकते हैं, नहीं तो बेसिक डिटेल पे क्लिक कीजिएगा तो आसानी से फिर से आप चेंज कर सकते हैं। अगर लग रहा है कि सही है तो फाइनल पे आपको क्लिक कर लेना है और फाइनल पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो कोई भी एक ओटीपी को डाल के और यहाँ पे कैप्चा को डाल के और यहाँ से सबमिट कर लेंगे।
चलिए यहाँ पे देखिए, कहने का मतलब यहाँ पे अगर 10 मिनट का अंदर आप यूज कीजिएगा तो सेम ओटीपी को यूज कर सकते हैं, आ नहीं तो 10 मिनट के बाद न्यू जनरेट कर सकते हैं। तो 10 मिनट वेट कर लीजिए, नहीं तो पुराना वाला ही डाल के आप क्या कीजिए, सबमिट कीजिए। चलिए मैं पुराना वाला सबमिट नहीं कर पा रहा हूँ तो 10 मिनट वेट कर लेता हूँ, उसके बाद सबमिट करके आपको दिखा रहा हूँ। यानी कि टोटल आपको प्रॉब्लम सॉल्व करने का तरीका मैं बता दिया हूँ, ठीक, अपने से खुद से करना है आपको।
मैं सबमिट करके भी आपको दिखा रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप।
और जैसे ही एक कोई भी ओटीपी को फिल करके और कैप्चा को फिल करके सबमिट पे क्लिक कीजिएगा तो ये देखिए आपका जो रजिस्ट्रेशन है सक्सेसफुल सबमिट हो गया। देखिए नहीं वैलिड लिख रहा है, आखिर बीमारी कहाँ पे है, चलिए मैं देख लेता हूँ इसको। देखिए मैं बार बार इसको सही लिख रहा हूँ लेकिन लिख रहा है mobile OTP is not valid. तो चलिए मैं ईमेल आईडी पे जो गया है उसको फिल करके देख लेते हैं। देखिए ये टोटल के टोटल प्रॉब्लम है, आपको भी ये प्रॉब्लम आ सकता है। देखिए सही होते हुए भी ये बार बार प्रॉब्लम आ रहा है। चलिए दोस्तों जैसे ही दोनों को फिल करके ओके कीजिएगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और ये देखिए आपका registration is you have successful complete registration और रजिस्ट्रेशन ये आपका हो गया। उसको अच्छा से आपको प्रिंट या आपको लिख कर अच्छा से रख लेना है। चलिए दोस्तों मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में कि कैसे किसी भी फॉर्म जैसे एमटीएस आया हुआ है कैसे उसको फिल करते हैं।